हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग का पढ़ाई भी बहुत अच्छे से चल रहा होगा। आज का जो वीडियो है क्लास टेन इतिहास, सॉरी क्लास टेन अर्थशास्त्र चैप्टर नंबर चार, हमारी वित्तीय संस्थाएं, इसका लघुत्तरीय प्रश्न करने वाले हैं और पूरा का पूरा लघुत्तरीय प्रश्न एक ही वीडियो में, तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से। मेरा पहला क्वेश्चन है कि वित्तीय संस्थान से आप क्या समझते हैं? वित्तीय संस्थान से आप क्या समझते हैं? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर उत्तर में आपको लिखना है कि वित्तीय संस्थान वैसे संस्थान को कहते हैं जो लोगों की आवश्यकता को पूरा करने हेतु साख एवं मुद्रा संबंधित कार्यों का संपादन करती है। ठीक है, इसमें जो प्रश्न का उत्तर दिया हूँ बहुत ही आसान आसान भाषा में है, तो आप लोग वित्तीय संस्थान के बारे में समझ गए होंगे। वित्तीय संस्थान मतलब वैसे संस्थान जो लोगों की आवश्यकता को पूरा करने के लिए ऋण उठाता है, कर्जा उठाता है, उसी को कहते हैं वित्तीय संस्थान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दूसरे क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन मेरा है कि राज्य की वित्तीय संस्थान को कितने भागों में बांटा जाता है, संक्षिप्त वर्णन करें। तो राज्य को, राज्य की जो वित्तीय संस्थान जो है उसे जो है दो भागों में बांटा जाता है। कितने भागों में? दो भागों में। पहला है संस्थागत, दूसरा है असंस्थागत। देखिए पहला क्या है? संस्थागत, यानी संस्थागत इसके अंतर्गत मान्यता प्राप्त संस्थाएं शामिल है। जैसे कि आप ले लीजिए उदाहरण में सहकारी बैंक, भूमि विकास बैंक, व्यावसायिक बैंक इत्यादि। ठीक है, तो इसमें ये था। दूसरा गैर संस्थागत। गैर संस्थागत मतलब कि इसके अंतर्गत जो है सेठ, साहूकार, महाजन, रिश्तेदार, व्यापारी शामिल होता है। यानी वित्तीय संस्थान राज्य के जो है दो भागों में बांटा गया, पहला संस्थागत, दूसरा गैर संस्थागत। चलिए अगला क्वेश्चन, तीसरा तीसरा क्वेश्चन है कि किसान को साख अथवा ऋण की आवश्यकता क्यों होती है? देखिए बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। किसान को साख अथवा ऋण की आवश्यकता क्यों होती है? किसानों को साख अथवा ऋण की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि हमेशा उनके पास पैसे नहीं रहता। ठीक है, जबकि खाद, बीज, सिंचाई, कीटनाशक दवाई के लिए मजदूरी, मजदूरों को मजदूरी देने के लिए पूंजी की आवश्यकता होती है। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किसानों को पूंजी की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि खाद, बीज, कीटनाशक दवाई के लिए पैसा उनको देना पड़ता है। ठीक है, इसीलिए।
अगला क्वेश्चन, व्यावसायिक बैंक कितने प्रकार की होती है? सॉरी, व्यावसायिक बैंक कितने प्रकार की जमा राशि को स्वीकार करते हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? व्यावसायिक बैंक चार तरह की जमा राशि को स्वीकार करते हैं। पहला है अस्थाई, दूसरा है चालू, तीसरा संचयी, चौथा आवर्ती जमा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवें नंबर क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन है, सहकारिता से आप क्या समझते हैं? सहकारी, सहकारिता का अर्थ एक साथ मिलजुल कर काम करना। सहकारिता मतलब सह मतलब साथ, कारिता मतलब काम, मतलब साथ साथ होकर काम करना सहकारिता कहलाता है। तो सहकारिता का अर्थ क्या होता है? एक साथ मिलजुल कर काम करना, ठीक है। सहकारिता का डेफिनेशन होगा कि सहकारिता वैसे संगठन को कहते हैं, वैसे संघ को कहते हैं जिसमें मनुष्य अपने आर्थिक उद्देश्य को पूरा करने के लिए मिलजुल कर काम करते हैं, ठीक है। तो ये रहा आपका सहकारिता। अगला क्वेश्चन, स्वयं सहायता समूह से आप क्या समझते हैं? स्वयं सहायता समूह, उत्तर में क्या होगा? स्वयं सहायता समूह ग्रामीण क्षेत्रों में 15-20 व्यक्तियों का एक ऐसा समूह होता है जो बैंक, बैंकों से लघु ऋण लेकर पारिवारिक जरूरतों को पूरा करता है एवं परिवार के विकास में अपना योगदान करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं स्वयं सहायता समूह। इसका मतलब क्या हुआ कि स्वयं सहायता समूह यानी अपने से सहायता करना। आप लोग अक्सर जो देखे होंगे गांव में 15-20 व्यक्तियों का, व्यक्ति में जो है आपका महिलाओं का खास समूह होता है, एक ऐसा समूह होता है जो बैंक से, बैंक से ऋण लेकर अपने परिवार की जरूरतों को पूरा करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन सातवां प्रश्न है कि भारत में सहकारिता की शुरुआत किस प्रकार हुई, संक्षिप्त वर्णन करें। भारत में सहकारिता की शुरुआत सर्वप्रथम 1904 ईस्वी में हुई। इसमें 1912 ईस्वी में सुधार किया गया। 1904 ईस्वी में शुरुआत हुई लेकिन 1912 में सुधार किया गया। इसका संचालन अब राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। इसका संचालन अब किसके द्वारा किया जाता है? तो राज्य सरकार के द्वारा। आठवां प्रश्न, प्रश्न है कि सूक्ष्म वित्त योजना को परिभाषित करें। सूक्ष्म वित्त योजना एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत छोटे पैमाने पर गरीब व्यक्तियों को कम से कम ब्याज दर पर ऋण दिया जाता है, ठीक है, जिससे गरीब व्यक्ति भी अपने गांव का विकास कर सकते हैं। तो सूक्ष्म वित्त योजना वही योजना होता है जिसमें कि छोटे पैमाने पर गरीब व्यक्तियों को कम ब्याज पर, यानी उससे ऋण जो है कम लिया जाता है, ब्याज कम दिया जाता है, उसी पर जो है डिपेंडेंट होता है सूक्ष्म वित्त योजना, ताकि गरीब व्यक्ति भी अपने गांव का विकास कर सके, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन चैप्टर नंबर पाँच का शुरू होता है, लेकिन हम आप लोग को सिर्फ चार ही का क्वेश्चन करवाने का वादा किए थे। अगले वीडियो में चैप्टर पाँच का करवा देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो।